नमस्कार दोस्तों, जैसा कि अभी आप मेरे PC की स्क्रीन पे देख सकते हैं, investing.com यहाँ पे काफी ज़्यादा currencies दिख रहे हैं, यहाँ पे currencies के आगे stars दिख रहे हैं, stars जितने ज़्यादा फिल होंगे, उसका मतलब है, news impact उतना ही ज़्यादा है, volatile होने के chances उतने ही ज़्यादा है, सामने आपे timing लिखी हुई है, ठीक है, तो इसके basis पे हम decide करते हैं, कि market कौन स चूज करें, currency कौन सा चूज करें, ठीक है, तो आज के हिसाब से, अगर आज का particular market देखा जाया, तो मैंने चूज किया है, odd, ठीक है, and euro, तो इसका जो combination है, euro, odd, तो आज की हमारी best currency होती है, euro, odd, क्यों, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे, odd के अंदर काफी कम news है, और अगर euro क की बात करते हैं, यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है, कि एक news जरूर है, आठ बजे, तो आठ बजे evening में, आपको थोड़ा सा वाइड करना है, timing को लेके, यहाँ पे आप देखेंगे, आठ बजे एक news है, उसके बाद अगर आप नीचे जाते हैं, तो यहनि कि अगर टेलिग्राम पे, तो जोइन जरूर कर ले, हर एक strategy पर $10 की काफी ज़ादा trades ली गई है, इसे हमें पता लगेगा कि कौन से वो selected strategies हैं, जिसके साथ आज के दिन हम जा सकते हैं, selected currency pair के साथ. दोस्तों, स्क्रीन पे कुछ आप strategies देख सकते हैं, यह वो strategies हैं, जिन्होंने आज के हमारे strategy test में टॉप किया है, इन सभी strategies के साथ, आज हम trade लेने वाले हैं $50 की, और देखते हैं, वो कौन सी strategy है, जिसके साथ हमारे selected currency pair की performance सबसे अच्छी रहती है. दोस्तों, आज की दिन के लिए आपको best strategy and best currency pair मिल ही चुका है, अगर आपने नहीं यूज की है यह strategy आज से पहले, तो आई बटन में और description में आपको लिंक मिल जाएगा, जाके चेक कर सकते हैं strategy, सीखिए और apply कीजिए आज पड़िबिलर currency pair के साथ. Thank you so much.